इसे बग्या के फूल आपकी बग्या को महdockाते हैं वयसे ही घर में बच्चे आपके घर को महुकाते हैं तो हमें बच्चों की खुषी का भी द्यान रखना है आ रही है होली तो अपने बच्चों को खुष रखने के लिए उन 첫 straw कि पहुत प्यारा सा गिफ्ट Hello friends, मैं हूँ अपरणा और आप सबको होली की हारदिक शुप कामन है तो होली के मौके पे अपने बच्चों के लिए एक बहुती सुन्दर सी होली का गिफ्ट बनाए तो मैं अपने बच्चों के लिए मेरी एक बेटी है मैं उसके लिए हर साल ही बनाती हूँ तो आज मैं उसी की वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यहाँ पे आपको कुछ टॉफी दिख रही होंगी, कुछ चॉकलेट दिख रही होंगी तो हमें यह टॉफी और चॉकलेट नहीं देनी है इनसे कुछ बनाना है, जो मैं हर साल अपनी बेटी के लिए बनाती हूँ साइड में आपको एक फोटो नजर आ रही होगी, यह लास्ट येर की होली की फोटो है मैं हर साल अपनी बेटी के लिए यह होली की माला बनाती हूँ ये जो आपको टॉफी दिख रही है, इनी टॉफियों से ये माला बनी हुई है तो आज मैं इसी की वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी कि आप अपने बच्चों के लिए टॉफी की माला कैसे बना है तो आप टॉफी अपने चॉइस की ले सकते हैं, कोई भी टॉफी ले सकते हैं मैंने यहाँ पर मैंगो कैंडी ली है, किश्मी वाली टॉफी ली है, मैलोडी की टॉफी ली है और चार फाइव स्टार ली है, चार मंच ली है आप कम जादा टॉफी अगर आपकी हो तो कोई बात नहीं आप कितने भी टॉफी और चॉक्रेट ले सकते हैं और टॉफी अपने चॉइस की रख सकते हैं बस टॉफी में जो ये वाली टॉफी होती है जिसमें इसका रैपर यहां से मुड़ा होता है एसी टॉफी लेनी है जिसमें ये वाला पैटन हो यानि ये मुड़ी हुई हो ताकि जो हम माला बनाएंगे उसमें फ्लावर का लुक बहुत ही अच्छा है तो ये सब मैंने टॉफीया ली है 20-20 टॉफीया है आप कम जादा भी ले सकते हैं लगबग एक फूल में हमारी 8 ये नॉट टॉफी लगेंगी तो टोटल मिलाके मैंने हर तरीके की 20-25 टॉफीया ले ली है इस टॉफी की माला को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक रैट कलर का रिबिन लिया है आप गोटा भी यूज़ कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पर लगबग देड़ मीटर के असपास यह अपना रिबिन लिया है मेरी बेटी 5 साल की है तो 5 साल के बच्चे के लिए देड़ मीटर रिबिन लेना है अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप एक मीटर रिबिन में भी आपका काम चल जाएगा बच्चे की हाइट के अकॉर्डिंग आपको यह रिबिन लेना है और इस माला को बनाने के लिए मैं एक ग्लूगन भी यूज़ करूँगी इस ग्लूगन से ही यह टॉफी से माला इसमें रिबिन में लगेंगी तो एक हमें ग्लूगन चाहिए एक रिबिन चाहिए और कुछ टॉफिया चाहिए तो इन सब की हम मदद से एक बहुती ब्यूटिफुल माला बनाने वाले हैं बच्चों के लिए तो आईए स्टाट करते हैं इस ब्यूटिफुल माला को बनाना फटा फट बन जाएगी ये माला आप वीडियो को देखते रहिएगा और मेरी अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और हाँ आपने बच्चों को गिफ्ट जरूर दीजेगा तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंग्स ये ब्यूटिफुल माला बनाना तो सबसे पहले हमें एक गटा लेना है, यह मैंने एक कॉपी का गटा लिया है, बहुत हलका सा लेना है, ज्यादा भारी नहीं लेना है, टोटल मिला के हमें इसमें साथ फूल बनाने है, तो हमें इसमें साथ सर्ती बना लेंगे, तो मैंने एक धकल लिया है, इससे मैं साथ सर् तो देखिए मैंने हापे साथ सर्टी बना लिये हैं अब इन सर्टी को हमें कैच्छी की सायता से कट करना है आप सर्कल छोटा बड़ा भी कर सकते हैं जैसे आपकी टॉफी का साइज है उसके अकॉर्डिंग करना है मैंने एक धक्कन से इसको बनाया है आप किसी भी चीज से इस सर्कल को बना के देखिए इस तरीके से कट कर लेजे एसे ही मैं अपने सातो पीस को कट कर लेती हूँ जो छे पीस और है इनको भी कट कर लेती हूँ तो देखिए मेरे यहां पे सातो सर्कल रेडी हो गया हैOoh आड़ाज जटक invece कटा है उससे कोई पराएक परकने पर लुक्कुल एक्कुरेट的時候 क्या ना भी हो तब भी तो देखिए मैंने हाप ए 7 सर्कल बना गये हैं अब हम इसमें टौफी से डिजाइन बनाएंगे अब देखिए क्या करना है हमको यह जो हमारे सर्कल है इसमें हमें टौफी लगानी है तो नीचे जो सबसे नीचे रहेगी उसमें हमें एक सिंगल टौफी का पेर लगाना है और बाकी दो में सेम लगेंगी दो में सेम लगेंगी और दो में सेम लगेंगी यह नीच है पेर में और एक सिंगल लगेगी देखिए किस तरीके से सबसे नीचे वाली जो है वो मैं बताती हूं आपको यहां पर हम अपनी जो मैंगो बाइट है वो लगाएंगे यलो कलर की टॉफी आप अपने चॉइस की रख सकते हैं कोई भी आपको पसंद हो आप लगा सकते हैं तो पहले हम इधर ग्लू लगाएंगे और इसके ठीक सामने ग्लू लगाएंगे इस तरीके से हमें ग्लू लगाना है और इस टॉफी को यहां पर रखना है इस तरीके से जो हमारा यह वाला पोर्शन है ग्रीन वाला टॉफी का जो फूल बना हुआ है यह में सैंटर में रखना और दबा के रखना है इसको यह खुलेना फिर ऐसे ही एक आपको इधर रखना है और एक इधर रखना है तो यह देखिए गिए हमें रख दिया और यहां पर अपनी डूसरी टॉप यह तो हमने यह देखिए चार लगा दी ऐसी हम इधर की तरफ भी लगाएंगे एक इधर लगा दी थोड़ा स्पेस बनाके लगाना है ताकि हमारी जो छे टॉफी है यह सैट हो जाएं यह देखिए यह फूल जैसा बन गया बहुती सुंदर बना है ऐसी हम अपना एक और पेर बना लेंगे सेम इसी तरीके से बनाना है सामने सामने टॉफी लगा ली पहले फिर इसके बगल में लगा ली वाती इजली बन जाती है यह फ्लावर जो है हम बना रहे है टॉफी का यह जो सेंटर में आया है यह फूल जैसा लुट देता है इसलिए से मैंने सेंटर में करा है तो देखिए हमारा यहाँ पर एक सैट बन गया ऐसे ही हमें दो सैट और बनाने हैं यह दो हमारी टॉफी बची है इनके दो सैट और बना लेता है एक किस्मी का बना लेता है एक मैलोडी का बना लेता है आप कोई भी टॉफी रखिए बस थोड़ी कलर्फुल रखेंगे तो बच्चों को ज्यादा अच्छी लगेगी इसलिए मैंने रैड येलो गोल्डन और थोड़ी कलर्फुल टॉफी लेके आई हूँ आप जो मंच चाहे वो रख सकते हैं जैम्स के भी पाउच आते हैं इस शेप में मेरे को मिले नहीं इसलिए मैं ये फाइव स्टार और मंच लेके आई हूँ आप जैम्स के भी रख सकते हैं तो इस तरीके से मैं दो पेयर और बना लेती हूँ अपने देखिए किस्मी की टॉफी लगाती हूँ इस वाली टॉफी में जो है ये दोनों तरफ ये जो ऐसे बने हूए है रैप करके तो इसमें और अच्छा लुक आने वाला है तो इस तरीके से लगाते हैं मैंने इस तरीके से लगा लिया इधर भी फ्लावर का लुक देगा इधर भी फ्लावर का लुक देगा बहुत ही सुन्दा लगने वाली है यह माला फ्लाव एगजस्ट करने में दिकतत होती है टॉफियों को क्योंकि स्वेर शेप की है यह टॉफियों आपकी महनत जरूर रंग लाएगी आपके बच्चे तो खुशी हो जाएंगे यह देखिए एक प्यार एक दूसरा जो प्यार है वो बनाया है मैंने यहां पर यह देखिए किस्मी का ऐसी एक और बना लेते हैं कि देखिए दो सेट आपके बन गए एक मैंगो कैंडी के एक किस्मी कैंडी के खुब्सूरत लग रहे हैं एक तीसरा सेट भी हम बना लेते हैं अब मैलो लीका हुआ कि इसमें जो यह वाली वो टाइप की है इसको अंदर रखना है अंदर की तरफ कि अ कि अ कि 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 अ कि हमारा बन गया है कि एक और साइड बनाएंगे एक फ्लावर में हमारी सिक्स के आसपास टॉफियां लगी हैं ज्यादा भी नहीं लगी हैं आप चाहने तो सारी अलग-अलग करके भी बना सकते हैं यह देखिए तो मेरा एक सैट यह तैयार हो चुका है तो यहाँ पर मेरे तीन सैट तैयार हो गया है अब हमें बेस में नीचे एक और यह वाला सैट बनाना है तो इसमें आप कंट्रास्स में भी लगा सकते हैं और कोई चौधी टॉफी के भी उसकर टक सकते हैं लेकिं मैं इन ही टॉफियों से बनाऊँगी तो मेरे पास यह किसमी वाली टॉफियां हैं तो मैं इसी से बनाने वाली हूँ इसको दूर दूर लगाके इसको दूर दूर लगाके तो यहां पर मैंने एक और सैट बना लिया इसका यह अच्छी तरी इसके चिप अब चुकी है तो यह मेरा पूरा यह जो एक सेट ये एक सेट ये एक सेट ये तीन सेट तैयार हुए हैं और एक मैंने एक्स्ट्रा सेट बनाया है नीची बेस में लगाने के लिए देखिए कितना खुब्सूरत लग रहा है अलग-अलग टॉपी की डिजाइन्स हैं अपूरा फ्लावर का लोग देने वाला है बच्चों को तो ऐसी बहुत पसंद आएगा अगर आप उनकी सामने बनाने बैट जाए तो वो तो इनको बनाने से पहले ही खा जाएंगे मेरी बेटी अभी सो रही है इसलिए मैं जलदी उसके लिए सप्राइज वाली माला बना रही हूँ जब वो जरुरत नहीं पड़ेगी अब इन चॉकलेट्स की जरुरत पड़ेगी तो कैसे टैस करना है वो बताती हूं देखिए ये 1.5 मीटर के असपास का रिबिन है तो आप चाहें तो गले की तरफ से भी गांट लगा सकते हैं और आप चाहें नीचे की तरफ से भी लगा सकते हैं इसको गले में चुकती है इसलिए मैं नीचे की तरफ गांट लगाएँगी तो गांट क्या लगाँगी मैं इसमें गलू लगाँगी तो देखिए इसको जिग जैग तरीके से रक् politics रखा हैंश्पोर दिखग है और इसको फोल्ड करके यहां पर गलू लगाँगी नेजीб सबसे पहले मैँ इसको चिपका दिया इस तरीके से देखिये क्रॉस एक ulaस्न सबकर करें जिठता दिया है इत्थ फुलेगा नहीं ब्लकुल भी हम यहां पрь हरका से घ्णा दोड़ा कि इसको इस तरीके से चिपका देंगे तो दथित County नोट जैसी बहुत गई है mask视 यहाँ पे नोट लग गई है आप चाहें उपर भी लगा सकते हैं धिक्यम नीचे ही लगाती हूँ हरबार तो मैने आपको नीचे ही बताय है बच्चों तकलीफ नहीं होती है, उपर गाट चुकती है, इसले नीचे मैंने इसको लगा दिया है, इसको फिक्स हो चुका है, खुलेगा भी नहीं, और लोड नीचे पेड़ेगा भी नहीं ज्यादा तो खुलने का कोई सवाली नहीं उपता, तो देखिए अब इस रिबन में लगाने तो किस तरीके से लगाओंगी इसको देखिए सबसे पहले हम यहां पर इसको भी चादेती हूं पहले और इनको किनारे कर देती भी अब मैं नीचे से स्टार्ट करूँगी तो सबसे पहले मैं यहां पर ही जो मैंने नोट लगाई थी इसी पर मैं अपनी दू लगाऊंगी पर दू लगाने के पर जो मैंने यह किसमे वाली टौफी का बेच लगाया था इसको मैं इसमें चिपका दो यह देखिए इस तरहीं से चिपका दी है अब हमें लगानी है इसमें चौकलेट तो हमें इसी डिबिन के उगर मैं चौकलेट लगाएंगे 10th वाल यह फाइव स्टा के उपर में जोड़ देना है अब दूसरे फाइव स्टार में हम ऐसे ही करेंगे देखिए जो ग्लू लगाया है इसी इसी ग्लू में ही रिबिन जोड़ना है तो यह देखिए मेरी दो नो फाइव स्टार जूड़ गई है इसके बाद हमें अपनी बूसरी टॉपी का यह सैट लगाना है तो मैं रैट के बाद अपनी गोल्डन लगाने वाली हूँ आप चैने तो यह मैंगो केंडी भी लगा सकते हैं लेकिन मैं यह मैलोडी लगा रही ह ग्लू लगा देंगे और इसको रिवन में अटेस्ट कर देंगे ठोड़ा चॉकलीट लेना है यह जो चॉकलेट है इसके ऊपर आना चाहिए और यहां पर देखिए हम इसको चपका भी देंगे इसको परी किसी चीज पर रख्ते करिएगा हाथ में करने से थोड़ा टौपी तो बहुत जल्दी सूख जाता है ऐसे ही हमें दूसरी अपनी सेट को भी इसके उपर लगा दिया इसको यहां पर इसको फिक्स कर दिया ऐसे ही इसको इधर से अगर आप तक खुले तो इसको फिक्स करतीजे अब हमें इसको फिर से उपर चॉकलेट लगानी है तो थोड़ा हथ माला को नीचे करेंगे अब मेरे पास यहां पर मंच वाली चॉकलेट है तो मैं इसको इस तरीके से लगा लूँगी मैंने दोनों का मंच लिखा हुआ है एक की डियरेक्शन में कर रहा है इसको भी हम ऐसे करके अपना गलू लगा लेंगे बलूढ करें दोनों कर सब्स्त Union क 15-15 और देखे इस टॉप को उठाके नीचे से लगा लगा लेंगे अदि यहां पर नीचे से लगा लेंगे और इस टॉपी को उठाके यहां पे भी हम फिक्स कर देखिए फिक्स हो गई है तो यह मारी मंच वाली टॉपी लग गई अब हम दूसरा सैट लगाएंगे उपर तो मेरी मैंगो बाइट है इसको मैं लगाऊंगी यहां पे उपर की तरफ अब हम उसी तरीके से हाँ पे हमने ग्लू लगाया और इसको फिक्स कर दिया तो हमारी देखिए एक सैट और लग गया तीन सैट लग गया हमारे अब हम फिट से थोड़ा और उपर आएंगे आप इतनी भी रख सकते हैं अगर आपकी बच्चे छोटे हैं तो यह तीन सैट लगा के भी कर सकते हैं मैं अब इसके उपर पाइड स्टार पर लगाने वाली हूँ लखें पाइड स्टार वाली चॉकलेट है यह इसको आप पैटेस्ट करके लगा दीजिए और यहां पर इस वाली टॉफी के सैट को इस चॉकलेट से भी अटेस्ट कर दीजिए यहां पैटेस्ट नहीं करेंगे तो यहां से आपकी माला मुड जाएगी फिल राउंड अप हो जाए यहां पैटेस्ट कर दीजिए दो चॉकलेट के देखिए दो चॉकलेट हमारी इधर फाइव स्टार की लग गई है एक मंच की लग देगा है अब हमारा पीसरा सैट जो है तो देखिए आपर मेरी माला बन के तयार हो चॉकलेट है तो देखिए आपर मेरी माला बन के तयार हो चुकी है कितनी सुंदर माला बनी है और कितनी इजली बन गई है तो आप अपने बच्चों के लिए माला बना के जरूर ट्राइ करें बहुत इजली बन जाती है और आपके बच्चे तो खुशी हो जाएंगे सोली में और अगर आपकी गर्दन में यह वाली जो डोरी है यह कम छोटी बड़ी हो तो आप इसको ऐसे फोल्ड करके हाँ पे ग्लू भी लगा सकते हैं तो अपने बच्चों के अकॉर्डिंग इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं और आपके बच्चे छोट जादा छोटे हैं तो आप ये केवल इतना बनाईए थोड़े बड़े हैं तो इ ये ज़रू बताईएगा कि आपने अगर अपने बच्चों के लिए माला बनाई है तो आपके बच्चों को कैसी लगी तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में आज के लिए इतना ही बाई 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 फ्रेंड्स हैपी होली टेक कियर